Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम Light microscopy के बारे में पढ़ेंगे। Light microscopy के जितने भी टाइप हमने पढ़े हैं पीछे वाले वीडियोस में, उन सब का रिवीजन जो है वो एक ही क्लास में हम इस वीडियो में कर लेंगे। अगर Light microscopy के टाइप के बारे में बात करें तो इसके अंदर आ जाता है bright field microscopy, dark field microscopy, confocal microscopy, phase contrast, fluorescence, polarised and interference microscopy. ये सारे के सारे टाइप्स जो है वो Light microscopy के टाइप्स हैं, जिनको एक एक करके हमने लास्ट वीडियोस में कवर कर लिया डिटेल में। और इस वीडियो में हम इसका रिवीजन करने वाले हैं, यानी इसके जो मेन मेन पॉइंट्स होंगे हम उन पे फोकस करेंगे, ठीक है, ताकि आपको सारा का सारा जो टाइप है वो रिकॉल हो जाए, रिवाइज हो जाए, ठीक है। अगर पीछे वाले वीडियोस किसी ने नहीं देखे और डायरेक्ट कोई देख रहा है तो भी उसको, अ, समझ में आ ही जाएगा, लेकिन फिर भी आप जो पहले डिटेल में मैंने वीडियोस इसके करा रखे हैं वो जाके देख लेना, ठीक है। और साथ ही साथ इसके नोट्स भी बनाते जाना, ताकि रिवीजन के टाइम में ये वीडियो तो आपको हेल्प करेगा ही, और नोट्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम टाइम में। सो Light microscopy, अगर हम microscopy की बात करें सबसे पहले कि हम microscopy किसको बोल रहे हैं, ठीक है। Microscopy देखो, बहुत सारी ऐसी अपने सराउंडिंग में चीज़ें होती हैं, ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको हम अपनी डायरेक्ट आई से नहीं देख सकते, ठीक है। उनको विजुअलाइज करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। और जिस साइंस में हम माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं उस साइंस को हम क्या बोलते हैं, microscopy बोलते हैं। अब माइक्रोस्कोप का डिफरेंट फील्ड्स में जो है वो यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे फोरेंसिक एविडेंस हो गए, फोरेंसिक एविडेंस होते हैं उनको एग्जामिन करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। इसके अलावा सेल डिवीजन का प्रोसेस हो गया, उसकी स्टडी के लिए भी हम क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। इसके अलावा बात करें तो अगर हमें प्रोटीन की स्ट्रक्चर देखनी है, उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है उसका पता लगाने के लिए, या फिर प्रोटीन में, प्रोटीन की सेल के अंदर क्या लोकेशन है वो पता लगाने के लिए भी हम किसका यूज़ करेंगे, माइक्रोस्कोप का यूज़ करेंगे। और इसके अलावा हम देख सकते हैं कि डीएनए रेप्लिकेशन की प्रोसेस है उसको स्टडी करने के लिए भी हम माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। तो ये डिफरेंट एरियाज हो गए गाइस जहाँ पे हम माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं ऐसे ऑब्जेक्ट को देखने के लिए जिनको हम अपनी डायरेक्ट आई से नहीं देख सकते।
एंड इसका अगर पीडीएफ चाहिए आपको तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। ये सारे के सारे एक ही पीडीएफ में मर्ज करके मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। सो अलग अलग पीडीएफ की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप आ, हो सकता है कि किसी को लिखने में ज़्यादा आलस आ रहा हो तो वो पीडीएफ का प्रिंट आउट भी निकलवा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस रिवीजन के लिए हमारे पास कंटेंट होना चाहिए। सो ब्राइट फील्ड microscopy की अगर बात करते हैं तो ब्राइट फील्ड microscopy में मेन पॉइंट ये है कि इसका जो बैकग्राउंड होता है वो तो होता है ब्राइट। ये देखो यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड है ये क्या है, ब्राइट। और ब्राइट बैकग्राउंड में हमें एक डार्क इमेज देखने को मिलती है। ये क्या है, एक कलर्ड स्पेसिमेन की इमेज है, यानी जो इमेज मिलेगी वो तो या तो कलर्ड होगी या डार्क होगी। और यहाँ पे एक पॉइंट हम देखते हैं कि हमारे पास में मान लो कोई ट्रांसपेरेंट सेल है, ट्रांसपेरेंट सेल है, अगर हमें इसको इस ब्राइट फील्ड microscopy में विजुअलाइज करना है तो ब्राइट ही बैकग्राउंड है, यहाँ पे ट्रांसपेरेंट सेल रख देंगे तो हम इसको देख नहीं पाएंगे, ठीक है। तो इसको देखने के लिए हम क्या करते हैं, इसको हम करते हैं स्टेन। डिफरेंट डाई से हम इसको स्टेन कर सकते हैं। हम इसको स्टेन करेंगे तो ये सेल जो है वो किल हो जाएगी, यानी मर जाएगी। सो, जो ट्रांसपेरेंट सेल होती हैं उनको यहाँ पे हम स्टेन करके देखते हैं और स्टेन करने की वजह से वो मर जाती हैं। तो हम कह सकते हैं कि ट्रांसपेरेंट सेल को लाइव नहीं देख सकते इस ब्राइट फील्ड microscopy में। ओके, एक नेक्स्ट पॉइंट देखें कि अगर हमारे पास में पिगमेंटेड सेल है, पिगमेंटेड सेल है तो हम इसको पिगमेंटेड सेल के एग्जांपल क्लोरोफिल ले सकते हैं। क्लोरोफिल, क्लोरोफिल एक पिगमेंटेड सेल होती है, सबको पता है। और क्लोरोफिल को अगर हमें इस ब्राइट फील्ड microscopy में देखना है तो हमें स्टेन करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी और इसके नेचुरल कलर को हम इस ब्राइट फील्ड microscopy में देख सकते हैं। तो ये दो पॉइंट थे जो आपको क्लियर रहे होंगे। अभी हम आगे वाले स्लाइड में इसकी मैकेनिज्म और वर्किंग पाथ को देखने वाले हैं और क्या प्रिंसिपल है जिसके ऊपर ये ब्राइट फील्ड microscopy काम करती है। यहाँ देखो ब्राइट फील्ड microscopy में हमारे पास में क्या क्या होता है। एक तो होता है अपना लाइट सोर्स, ये लाइट सोर्स है जिससे लाइट प्रोड्यूस होगी। दूसरा होता है कंडेंसर लेंस जो कि लाइट को स्पेसिमेन के ऊपर फोकस करेगा। तीसरा होता है स्पेसिमेन स्टेज जिसके ऊपर हमारा स्पेसिमेन रखा हुआ होता है। और फोर्थ होता है ऑब्जेक्टिव लेंस, और ऑब्जेक्टिव लेंस जो है लाइट को आगे पास करेगा। और फिफ्थ जो है वो हमारे पास में है आई पीस लेंस, या फिर इसको हम बोलते हैं ऑक्यूलर लेंस भी बोलते हैं आई पीस लेंस को। क्या बोलते हैं? आई पीस लेंस को ऑक्यूलर लेंस भी बोलते हैं, जो कि हमें इमेज को देखने में हेल्प करेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास में जो लाइट सोर्स है उससे लाइट प्रोड्यूस होती है और वो लाइट 400 से 700 एनएम की लाइट होती है, यानी एक विजिबल लाइट यहाँ से प्रोड्यूस होगी। ये 400 से 700 एनएम की जो लाइट है वो क्या होती है? विजिबल लाइट होती है। ओके, सो इस लाइट सोर्स से क्या होगा? लाइट प्रोड्यूस हुई जो कि एक विजिबल लाइट है और ये पड़ी कंडेंसर लेंस के ऊपर। अब ये कंडेंसर लेंस क्या करेगा? स्पेसिमेन के ऊपर इस लाइट को फोकस करेगा। अब ये हमारा स्पेसिमेन है, इसके ऊपर कंडेंसर लेंस लाइट को फोकस कर रहा है। अब यहाँ से स्पेसिमेन स्टेज से जो लाइट स्पेसिमेन को क्रॉस करके जाएगी वो लाइट तो हो जाएगी रिफ्लेक्टेड। ठीक है, जो इस स्पेसिमेन को क्रॉस करेगी वो लाइट क्या हो जाएगी? रिफ्लेक्टेड। ओके, रिफ्लेक्टेड, ये ये वाली जो लाइट है ना यहाँ, ये तो हो गई रिफ्लेक्टेड और ऑब्जेक्टिव लेंस के ऊपर पड़ती है, लेकिन जो लाइट स्पेसिमेन के साइड से निकल गई या फिर हम बोल सकते हैं स्पेसिमेन को टच करके नहीं गई, वो लाइट होती है अनरिफ्लेक्टेड लाइट और वो इसके साइड से निकल जाती है और वो लाइट ऑब्जेक्टिव लेंस पे नहीं पड़ती। ओके, तो अब जो लाइट स्पेसिमेन को टच करके गई है, क्रॉस करके गई है या पास करके गई है, वो हमारे ऑब्जेक्टिव लेंस के ऊपर में पड़ी और ऑब्जेक्टिव लेंस अब आगे इस लाइट को आई पीस लेंस के ऊपर डालता है और आई पीस लेंस से यहाँ से हमें हमारी इमेज मिल जाती है और ऑब्जर्वर जो है वो इस इमेज को यहाँ पे देख पाता है, जो कि एक ब्राइट बैकग्राउंड पे, एक ब्राइट बैकग्राउंड पे डार्क इमेज हमें देखने को मिलती है यहाँ पे। ओके, ब्राइट बैकग्राउंड पे एक डार्क इमेज हमें देखने को मिल जाएगी ब्राइट फील्ड microscopy में। सो I hope सबको समझ में आ गया होगा कि ब्राइट फील्ड microscopy में क्या होता है। मेन फंक्शन इसका यहाँ पे होगा कि लाइट जो है वो एक तो होगी रिफ्लेक्टेड जो कि स्पेसिमेन को क्रॉस करके जाएगी, जो इसको छू के नहीं गई वो अनरिफ्लेक्टेड लाइट होगी जो साइड से निकल जाएगी। ओके, और इसी की वजह से हमें इमेज आगे देखने को मिलती है। तो I hope सबको ब्राइट फील्ड microscopy क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं डार्क फील्ड microscopy की। Light microscopy का ही ये एक दूसरा टाइप हम मान सकते हैं, ठीक है। तो डार्क फील्ड microscopy में उल्टा होगा इसका कि हमें एक डार्क बैकग्राउंड पे, ठीक है, एक डार्क बैकग्राउंड पे इमेज कैसी मिलेगी, ब्राइट इमेज देखने को मिलती है। एक डार्क बैकग्राउंड पे हमें ब्राइट इमेज देखने को मिलती है। ओके, सो यहाँ पे इसका क्या प्रिंसिपल है, क्या इसका वर्किंग पाथ है, वो देखते हैं। सो गाइज यहाँ पे आप देखो कि ये एक डार्क बैकग्राउंड है और यहाँ पे एक ब्राइट इमेज यहाँ पे हमें देखने को मिलेगी। तो इस तरह की कुछ इमेज हमें देखने को मिलती है डार्क फील्ड microscopy के अंदर। इसके कुछ मेन पॉइंट्स की बात करूँ मैं तो यहाँ पे हमारे पास में अगर कोई ट्रांसपेरेंट सेल है और उसको हमें विजुअलाइज करना है तो हमें उसे स्टेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे, और बिना स्टेन करे हुए, स्टेन करने की ज़रूरत नहीं है, और बिना स्टेन करे हुए यहाँ पे ट्रांसपेरेंट सेल लाइव विजुअलाइज की जा सकती है, ठीक है। लाइव सेल को यहाँ पे विजुअलाइज किया जा सकता है क्योंकि स्टेन नहीं करेंगे तो वो सेल किल नहीं होगी। और यहाँ पे क्या डिफरेंस है, देखो लाइट सोर्स है हमारे पास में, इसके अलावा यहाँ बीच में लाइट सोर्स और कंडेंसर लेंस के बीच में हम क्या लगा देते हैं, एक डार्क फील्ड स्टॉप लगा देते हैं। अब ये डार्क फील्ड स्टॉप है वो क्या काम करता है, यहाँ ये जो लाइट सोर्स है इससे जो लाइट जाएगी तो ये इसको बीच में से तो नहीं जाने देगा, ये बीच में जो लगा हुआ है ये डार्क फील्ड स्टॉप ये इसको आगे नहीं जाने देगा, तो ये इसके साइड से ही लाइट जा पाएगी। ओके, ये डार्क फील्ड स्टॉप के सिर्फ साइड से लाइट जा पाएगी कंडेंसर लेंस तक। अब ये साइड से जो लाइट गई है वो कंडेंसर लेंस के ऊपर से गुजरती है। अब कंडेंसर लेंस इसको क्या करेगा, स्पेसिमेन स्टेज पे फोकस करेगा, और जो स्पेसिमेन स्टेज से ये लाइट आगे, अ, जो स्पेसिमेन से गुजरेगी वो तो क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्टेड हो जाएगी, और जो नहीं गुजरेगी वो अनरिफ्लेक्टेड होगी। जैसे वो साइड से निकल गई, देखो जो स्पेसिमेन को टच करके नहीं गई वो देखो साइड से निकल गई, और जो स्पेसिमेन को टच करके जा रही है वो यहाँ ऑब्जेक्टिव लेंस के ऊपर पड़ेगी लाइट। अब ऑब्जेक्टिव लेंस क्या करेगा, इसको आगे, अ, पास कराएगा और आई पीस लेंस पर ये लाइट जो है वो फॉल होती है, और यहाँ आई पीस लेंस पे हमें इमेज मिल जाती है एक डार्क बैकग्राउंड पे, एक डार्क बैकग्राउंड पे एक ब्राइट इमेज हमें देखने को मिलेगी यहाँ पे।
ब्राइट इमेज जो है वो हमें यहाँ देखने को मिल जाती है। सो डिफरेंस क्या देखा हमने डार्क फील्ड microscopy और ब्राइट फील्ड microscopy में, कि जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे तो डार्क है डार्क फील्ड microscopy में और ब्राइट इमेज दिख रही है, और ब्राइट फील्ड microscopy में बैकग्राउंड ब्राइट है और इमेज हमें डार्क दिखती है। और किस वजह से हो रहा है ये? ये सिर्फ इस डार्क फील्ड स्टॉप की वजह से ये डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है, बाकी पूरा का पूरा सेटअप सेम है, सिर्फ ये डार्क फील्ड स्टॉप यहाँ पे लगा दिया गया जिसकी वजह से इसके बीच वाले पोर्शन को क्या हो जाएगा, ये लाइट आगे नहीं जाने देगा, सिर्फ साइड वाले पोर्शन से ही कंडेंसर लेंस तक आगे लाइट जा पाएगी। ओके, तो ये इसका पूरा मैकेनिज्म था डार्क फील्ड microscopy का। I hope सबको समझ में आ गया होगा। ये यहाँ पे इस डार्क फील्ड स्टॉप को यहाँ दर्शाया गया है कि ये इसको ब्लॉक कर दे रहा है और इसके सिर्फ साइड से जो है वो लाइट आगे जा पाएगी। नेक्स्ट टाइप है Light microscopy का phase contrast microscopy. Phase contrast microscopy, यहाँ पे फेज का मतलब हम लाइट से ले सकते हैं कि यहाँ पे लाइट का मीनिंग ये दे रहा है और कंट्रास्ट का मतलब हो गया डिफरेंस। ठीक है, समझने के लिए हम इतना कर सकते हैं कि जो लाइट है उसकी इंटेंसिटी में यहाँ पे डिफरेंस होगा, इंटेंसिटी में जो है वो यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट होगा और उसी की वजह से इमेज हमें देखने को मिलती है इस टाइप की microscopy में। सो गाइस, इस टाइप की जो microscopy है उसके अंदर क्या होता है, एक फेज रिंग लगी हुई होती है, फेज रिंग लगी हुई होती है जिसका काम क्या होता है, जो लाइट की इंटेंसिटी है, लाइट इंटेंसिटी जो है उसमें डिफरेंस क्रिएट करने का ही इसका काम होता है। ओके, ये फेज रिंग इस लाइट की इंटेंसिटी को डिफरेंट कर देगा और उसी की वजह से जो इमेज है वो हमें एक क्लियर इमेज मिल पाएगी हाई रिजोल्यूशन वाली as compare to dark field and bright field microscopy. ये रिजोल्यूशन इसका ज़्यादा होता है। सो, हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हर एक Light microscopy जिसके अंदर एक लाइट सोर्स होता है जिससे क्या होती है, लाइट प्रोड्यूस होती है, ये लाइट प्रोड्यूस हो रही है। यहाँ पे हमारे पास में जो एनुलर डायफ्राम लगा हुआ है जो कि एक पर्टिकुलर जगह से ही इस लाइट को आगे जाने देगा, ये बाकी जो है वो ऑब्स्ट्रक्टर की तरह काम करेगा बाकी के लाइट के लिए। और आगे यहाँ से जो लाइट आगे गई है वो कंडेंसर लेंस पे फॉल होती है और कंडेंसर लेंस से आगे ये स्पेसिमेन स्टेज तक जाती है ये लाइट, और स्पेसिमेन स्टेज से आगे जाएगी ये ऑब्जेक्टिव लेंस पे। और यहाँ पे मेन काम यहाँ पे होता है कि ये जो फेज प्लेट लगा हुआ होता है इसके अंदर, स्पेशली यहाँ ये एक फेज प्लेट लगा हुआ है और इसके अंदर दो स्लिट्स आप देख रहे हो, ज़्यादा ब्लैक में जो दिख रहा है वो दो स्लिट्स है यहाँ पे। तो ये स्पेसिमेन से यहाँ पे जो लाइट पास हुई है, यहाँ हमारा स्पेसिमेन था, इस स्पेसिमेन को क्रॉस करके जो लाइट गई थी वो तो क्या होगी, डिफ्रैक्टेड लाइट होगी। और जो स्पेसिमेन को बिना टच करे लाइट चली गई थी, साइड से देख रहे हो लाइट येलो वाली, जो लाइट येलो कलर की लाइट है वो क्या है, स्पेसिमेन को टच करके नहीं गई, यानी वो अनरिफ्लेक्टेड या अनडिफ्रैक्टेड लाइट है। तो जो डिफ्रैक्टेड लाइट है वो ये है, और जो डिफ्रैक्टेड लाइट है यहाँ पे इसकी जो वेवलेंथ है, डिफ्रैक्टेड लाइट की वेवलेंथ में यहाँ पे वेरिएशन होगा। डिफ्रैक्टेड लाइट जो है इसकी जो वेवलेंथ है उसमें यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिफरेंस हो जाएगा। डिफरेंस क्या होगा कि ये जो फेज प्लेट है ये इसको इससे गुजरेगी ये लाइट, ये वेवलेंथ, तो इसका लेमडा माइनस फोर हो जाएगा। और जो अनरिफ्लेक्टेड लाइट है, ये लाइट कलर वाली है, ये प्लस लेमडा बाई फोर हो जाएगी। तो यहाँ हम क्या देख पा रहे हैं, इसकी वेवलेंथ में वेरिएशन हो रहा है इस फेज प्लेट के द्वारा। अब नॉर्मली हम देखें तो ये ऑब्स्ट्रक्टर है, ये इसको आगे तो जाने दे रहा है लाइट को, लेकिन बहुत स्लोली जाने दे रहा है, यानी ये लाइट बहुत स्लो आगे जाएगी, जबकि यहाँ अनरिफ्लेक्टेड लाइट जो है वो बहुत फास्टली आगे चली जाएगी। तो इस तरह से जो अनरिफ्लेक्टेड अनरिफ्लेक्टेड लाइट है उसका लेमडा बाई फोर को प्लस कर दे रहे हैं हम वेवलेंथ को, और जो डिफ्रैक्टेड लाइट है उसको वेवलेंथ को माइनस लेमडा बाई फोर कर दे रहे हैं। और इस वेरिएशन की वजह से जो है यहाँ इमेज प्लेन पे हमें एक क्लियर और हाई रिजोल्यूशन वाली इमेज देखने को मिलती है। ओके सो गाइज हम देखते हैं कि जो हमारी हमारी जो आँखें हैं वो इस लाइट की इंटेंसिटी को तो नहीं देख सकती कि लाइट की इन सॉरी लाइट की वेवलेंथ जो है, वेवलेंथ में हुए जो डिफरेंस को तो ये हमारी आईज नहीं देख पाएँगी, लेकिन लाइट की इंटेंसिटी यानी कि लाइट डिम है या फिर लाइट ब्राइट है, इसको तो हम अपनी आँखों से देख ही सकते हैं। ये डार्कनेस और ब्राइटनेस का जो कॉम्बिनेशन होगा उसी की वजह से इमेज प्लेन पे हमें इमेज देखने को यहाँ पे मिलती है। ओके, यानी जो जो लाइट बाद में जा रही है वो तो डार्क होगी और जो लाइट पहले चली जा रही है यानी प्लस लैम्डा बाई फोर का हमने वेवलेंथ में डिफरेंट वेरिएशन करा था, उसकी वजह से वो लाइट पहले चली गई और उसकी वजह से क्या हुआ, ब्राइट फील्ड, ब्राइट एरिया वहाँ पे डेवलप हो गया और इस लाइट की वजह से डार्क एरिया जो है वहाँ पे डेवलप हो जाएगा और इस डार्कनेस और ब्राइटनेस की वजह से, की कॉम्बिनेशन की वजह से इमेज प्लेन पे हमें एक हाई रिजोल्यूशन वाली इमेज हमें देखने को मिलेगी। सो, इसके पीछे ये कॉन्सेप्ट भी लगता है कि जो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का, अगर एक ही सोर्स से निकली हुई दो वेव्स हैं और वो एक ही डायरेक्शन में ऐसे मूव कर रही है, ये भी यहीं से निकल रही है और ये भी यहीं से निकल रही है और ये आगे जाके सुपर इम्पोज जब होगी, यानी रिजल्ट में हमें जो वेव मिलेगी उसका जो एम्पलीट्यूड है वो हाई एम्पलीट्यूड होगा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और सेकेंडली हम जब बात करें कि जब लाइट का जो डायरेक्शन है डिफरेंट डायरेक्शन में ये मूव कर रही है, यानी ये यहाँ से निकल रही है, ये वाली यहाँ से निकल रही है, तो ये आगे जाके सुपर इम्पोज जब होगी तो हमें रिजल्ट वाली जो वेव मिलेगी उसका जो एम्पलीट्यूड है वो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। ये तो जुड़ रही है एक दूसरे में, यहाँ पे इनका एम्पलीट्यूड है वो ज़ीरो हो जाएगा और हमें एक प्लेन लाइन में जो है वो एक वेव मिलेगी और इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो इसको याद रखने के लिए आप देख सकते हो कि कंस्ट्रक्टिव में कंस्ट्रक्ट हो रही है, ठीक है, और डिस्ट्रक्टिव में ज़ीरो हो रही है, ओके। सो, हमने देखा एक bright field microscopy, dark field microscopy और फेज कंट्रास्ट microscopy. आप यहाँ पे देख सकते हैं तीनों में से रिजोल्यूशन पावर किसका ज़्यादा अच्छा है, किस टाइप की microscopy में हमें सबसे ज़्यादा अच्छी क्लियर इमेज देखने को मिल रही है। तो हम देख पा रहे हैं कि डार्क फील्ड microscopy के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा resolution power phase contrast microscopy का है, ठीक है। और ब्राइट फील्ड microscopy के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा रिजोल्यूशन है डार्क फील्ड microscopy का। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है और इसी वजह से हम ज़्यादा यूज़ करते हैं इन तीनों के कंपैरिजन में फेज कंट्रास्ट microscopy, अगर हमें थोड़ा अच्छा रिजोल्यूशन चाहिए तो। Then guys fourth जो पॉइंट आता है वो है, फोर्थ टाइप जो है वो है फ्लोरोसेंस microscopy. अब फ्लोरोसेंस microscopy में क्या होगा कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है या फिर हमें जिस भी ऑर्गेनिज्म को, जिस ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करना है उसको हम एक फ्लोरोक्रोम डाई से क्या कर देंगे, स्टेन कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अब जो फ्लोरोफोर डाई है उससे ये ऑब्जेक्ट स्टेन किया हुआ है और ये भी एक स्पेसिफिक होता है कि हमें किस ऑब्जेक्ट को किस डाई से क्या करना होता है, स्टेन करना होता है। लाइक यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट डाइज यूज़ की जा सकती हैं इसको स्टेन करने के लिए। तो यहाँ हम क्या करेंगे, एक हाई इंटेंसिटी वाली लाइट वाला जो है, लाइट ऑब्जेक्ट के ऊपर जो है वो हाई इंटेंसिटी वाला लाइट क्या करते हैं, फॉल करते हैं। और जब इस ऑब्जेक्ट के ऊपर हाई इंटेंसिटी वाली लाइट आके गिरेगी तो इस ऑब्जेक्ट के अंदर क्या होता है, हर एक एटॉम में, हर एक एटॉम में क्या होते हैं, न्यूक्लियस होता है, प्रोटॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है इस एटॉम में, तो ये इलेक्ट्रॉन जब हाई इंटेंसिटी वाली लाइट आएगी तो क्या होगा कि अपने हायर ऑर्बिट में चले जाते हैं, ठीक है। और यहाँ ये इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट में स्टेबल नहीं हो पाते हैं, कुछ टाइम के बाद में ये वापस अपने ग्राउंड स्टेट में चले जाएँगे, यहाँ वापस आ जाएँगे। और जब ये वापस आएँगे तो कुछ एनर्जी को क्या करेंगे, एमिट करेंगे, ठीक है, यानी एनर्जी को रिलीज करेंगे। यहाँ एक हाई इंटेंसिटी वाली, हाई एनर्जी वाली लाइट आ रही है, लेकिन ये जो एमिट या रिलीज कर रहे हैं जिस एनर्जी को, ये एज कंपेयर टू इसके कम होती है, ठीक है, लो एनर्जी वाली लाइट होती है ये, लो एनर्जी वाली लाइट को ये रिलीज करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये वापस जाते हैं, यहाँ पे वापस आते हैं तो यहाँ पे कुछ इस पूरी मैकेनिज्म में लाइट क्या हो जाती है, सॉरी एनर्जी क्या हो जाती है, कंज्यूम हो जाती है। इसको आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो ये ग्राउंड स्टेट पे इलेक्ट्रॉन है और लाइट आई जब ये अपने हायर ऑर्बिट में चले गए और यहाँ पे ये स्टेबल नहीं हो पाए और क्या होगा कि वापस ये ग्राउंड स्टेट में वापस आ जाएँगे। हमारे पास में एक एक्साइटेशन लाइट यानी जो कि हाई एनर्जी वाली लाइट है जो इसके ऊपर पड़ती है तो ये वापस यहाँ चले गए अपने एक्साइटेड स्टेट में, और जब यहाँ स्टेबल नहीं हो पाए तो ये ग्राउंड स्टेट में आएँगे और लाइट को क्या करेंगे, एमिट करेंगे। सो, जो कॉन्सेप्ट हमने अभी समझा है तो वो यहाँ पे हमारे काम आएगा। लाइक like, हमारे पास में एक जीनोन या फिर मरकरी आर्क लैंप होता है लाइट प्रोड्यूसर के रूप में। अब यहाँ से क्या होगी, लाइट प्रोड्यूस होगी। अब ये डिफरेंट डिफरेंट कलर के आपकी आपको लाइट दिख रही है, तो ये सारे की सारी लाइट आगे ना जाए, सिर्फ सिर्फ एक स्पेसिफिक टाइप की लाइट आगे जाए, तो उसके लिए हम यहाँ लगाते हैं एक एक्साइटेशन फिल्टर। अब ये जो एक्साइटेशन फिल्टर होता है वो एक स्पेसिफिक टाइप की लाइट को ही आगे जाने देगा। यहाँ हम देख पा रहे हैं सिर्फ ब्लू कलर की लाइट जो है वो आगे जा पा रही है।
ठीक है। तो अब यहाँ ये आगे एक डाइक्रोइक मिरर लगा हुआ होता है, ठीक है। तो ये डाइक्रोइक मिरर से टकराएगी और ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी ऑब्जेक्टिव की तरफ। अब ये डाइक्रोइक जो मिरर है ये एक स्पेसिफिक टाइप का मिरर होता है गाइज, जो कि एक स्पेसिफिक टाइप की लाइट को तो क्रॉस होने देगा और एक स्पेसिफिक लाइट वेवलेंथ वाली लाइट को क्या होने देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये ब्लू कलर वाली लाइट आ रही है, ये इसको रिफ्लेक्ट कर दे रहा है। तो अब ये जाएगी ऑब्जेक्टिव के ऊपर, ऑब्जेक्टिव से होते हुए ये हमारे स्पेसिमेन के ऊपर आएगी। ये हमारा स्पेसिमेन है मान लो, अब ये स्पेसिमेन के ऊपर फॉल होती है। अब स्पेसिमेन में वही प्रोसेस होता है जो अब भी हमने देखा। अब स्पेसिमेन के जो एटॉम्स होते हैं, ठीक है, उसमें इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं। अब यहाँ पे वही प्रोसेस होगा, ये हाई एनर्जी वाली लाइट आई इसके पास में और ये अपनी एक्साइटेड स्टेट में यानी हायर ऑर्बिट में चले गए और यहाँ स्टेबल नहीं होने की वजह से क्या होगा, ये वापस अपने ग्राउंड स्टेट में आ जाएँगे और ग्राउंड स्टेट में जब ये आ गए तो ये लाइट को एमिट करेंगे। तो ये जो एमिट हो रही है लाइट, ये यहाँ से ये ग्रीन कलर वाली लाइट एमिट हो रही है, ठीक है। तो ये ग्रीन कलर वाली लाइट ऑब्जेक्टिव से होते हुए वापस डाइक्रोइक मिरर के ऊपर पड़ती है यहाँ। अब ये ग्रीन कलर वाली लाइट को डाइक्रोइक मिरर पास होने देगा, इसीलिए हम बोल रहे हैं ये एक स्पेसिफिक टाइप का मिरर होता है जो कि एक स्पेसिफिक टाइप की लाइट को तो क्रॉस होने देता है, जबकि एक दूसरे टाइप की लाइट को क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। तो ये ग्रीन कलर वाले लाइट को पास होने देगा। अब यहाँ एक बैरियर फिल्टर लगा हुआ है, ये देखो। अब ये लाइट जो है ग्रीन कलर वाली इस बैरियर फिल्टर से होते हुए जाएगी और ऑक्यूलर लेंस के ऊपर पड़ेगी और यहाँ से डिटेक्टर जो है ये इसको डिटेक्ट कर लेगा इमेज को, और यहाँ हमें इमेज प्लेन पे एक हाई रिजोल्यूशन वाली जो है इमेज हमें क्लियर इमेज देखने को मिल जाएगी। तो ये फ्लोरोसेंस microscopy का जो प्रिंसिपल था कि ये किस प्रिंसिपल पे काम करती है और इसका वर्किंग मैकेनिज्म क्या है, वो पूरा का पूरा हमने यहाँ पे देख लिया है। मेन चीज़ यहाँ पे यही होती है कि ये हायर एनर्जी वाली लाइट की वजह से इलेक्ट्रॉन अपने हायर ऑर्बिट में चले जाएँगे, वो वहाँ पर स्टेबल नहीं हो पाएँगे, तो इस वजह से वापस आएँगे ग्राउंड स्टेट में और एनर्जी को रिलीज करेंगे। अब ये एनर्जी रिलीज हो रही है ना, इसी वजह से ये पूरा मैकेनिज्म जो है वो काम कर रहा है फ्लोरोसेंस microscopy में। सो, यहाँ पे डिटेक्टर में जो फ्लोरो जो हमारा स्पेसिमेन है वो फ्लोरोक्रोम है, यानी जो डाई से क्या हो गया, स्टेन करा हुआ है, तो हमें अलग से दिख जाएगा कि अगर हमें कोई भी सेल में एक प्रोटीन को मान लो डाई करके स्टेन करके रख दिया यहाँ पे और उस प्रोटीन का लोकेशन देखना है तो हमें इस इमेज में दिख जाएगा कि उस सेल में प्रोटीन कहाँ पे है, क्योंकि हमने उसको पहले से टैग किया हुआ है, ठीक है। तो ये था फ्लोरोसेंस microscopy के बारे में। I hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट टाइप है गाइज इसका कॉन्फोकल microscopy, जिसके अंदर भी हम किसका यूज़ करते हैं, लाइट का ही यूज़ करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म को विजुअलाइज करने के लिए, ठीक है। और इसका जो पीडीएफ है गाइज आपको Telegram चैनल पे मिल ही जाएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया हो अभी तक तो लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब नहीं करा हो तो सब्सक्राइब भी कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। सो, पढ़ते हैं अभी कॉन्फोकल microscopy के बारे में। कॉन्फोकल microscopy में क्या होता है, ये एक फ्लोरोसेंस microscopy का ही क्या है, मॉडिफाइड वर्जन है, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा कि दो पिनहोल लगा देते हैं हम, दो पिनहोल अपर्चर सेट किए जाते हैं, ओके, जो कि लाइट को एक प्लेन पे फोकस करते हैं और सा, सारी प्लेन यानी एक प्लेन है हमारे पास में, ये तीन प्लेन है। हमें लाइट, हमें यहाँ पे जो भी स्ट्रक्चर है उस पे उसकी स्टडी करनी है और उसी की स्ट्रक्चर का पता लगाना है। तो जो हमारे पास में लाइट आएगी तो वो सिर्फ इसको फोकस करेगी, सिर्फ इस प्लेन को फोकस करेगी और बाकी ये जो दो प्लेन्स हैं या फिर साइड वाला एरिया जो है इसको ये हटा देगा, इसके ऊपर कोई भी लाइट अलाउड नहीं होगी, यानी लाइट यहाँ नहीं पड़ेगी। इसको आगे एक्सप्लेन में समझेंगे हम। सो, इसको हम यूज़ करते हैं ताकि रिजोल्यूशन को एनहेंस कर, कर सके और जो इमेज है वो हमें एक शार्प इमेज मिल सके। और हाँ, यहाँ पे एक स्पेसिफिक लोकेशन की आइडेंटिटी कर लेते हैं कि कहाँ पे हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो प्रेजेंट है जिसकी हम स्टडी कर रहे हैं सेल के अंदर, और इससे जो है एक थ्री डी इमेज मिलती है और काफ़ी डिटेल्ड स्पेसिफिक इमेज हमें मिल जाती है कॉन्फोकल microscopy से। अगर हमारे पास में कोई थिक टिश्यू है तो उसकी स्टडी भी हम इससे कर सकते हैं, यानी कि इसके अंदर ये डेप्थ को क्या कर पाएगा, क्रॉस कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पे हम क्या करते हैं, लेज़र लाइट का यूज़ करते हैं इस टाइप की microscopy में, और लेज़र लाइट जो होती है वो सेल की डेप्थ तक भी जा सकती है। ओके, सो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारे पास में एक लेज़र एक्साइटेशन सोर्स है, जिससे क्या होगा, एक लेज़र लाइट का आ, क्या होगा, प्रोडक्शन होगा, यानी लेज़र लाइट को ये प्रोड्यूस करेगा ये सोर्स। और यहाँ एक पिनहोल लगा दिया हमने, फर्स्ट पिनहोल यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये सिर्फ एक स्मॉल एरिया से ही लाइट को आगे जाने देगा, ओके। और यहाँ ये लाइट जो जाएगी लेज़र लाइट, वो एक्साइटेशन फिल्टर से होते हुए आगे जाएगी, जो कि आगे जाके डाइक्रोइक मिरर के ऊपर पड़ती है और डाइक्रोइक मिरर जो है वो इसको क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। ये जो ग्रीन वाली लाइट आ रही है इसको ये रिफ्लेक्ट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ ये ऑब्जेक्टिव के ऊपर पड़ती है और ऑब्जेक्टिव से होते हुए ये जाती है हमारे स्पेसिमेन के ऊपर। अब स्पेसिमेन पे हम फोकस कर रहे हैं इस वाले एरिया को, इस वाले एरिया को फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो लाइट है वो यहाँ इससे जो टकरा के लाइट गई, इस स्पेसिमेन से टकरा के जो लाइट आगे जाएगी वही ये सेकंड वाला जो पिनहोल है वो आगे क्रॉस होने देगा। बाकी जो इसके साइड बाय साइड जहाँ भी लाइट गई है, ये लाइट रेड कलर की लाइट यहाँ पे दिख रही है, देखो ये लाइट कलर दिख रहा है यहाँ पे, इसको ये पिनहोल नहीं जाने देगा और इसका जो अदर पार्ट है ये इसको ब्लॉक आउट कर देगा, ओके, जिसकी वजह से हमें ज़्यादा क्लियर एंड शार्प इमेज मिलेगी। एक तो होता है गाइज, मान लो कि हमारे पास में ये सेल है और ये हमारा न्यूक्लियस है सेल के अंदर, और हमें सिर्फ इस न्यूक्लियस की स्टडी करनी है, ठीक है। तो जो लाइट न्यूक्लियस के ऊपर गिरेगी और उसी को ये जो सेकंड वाला पिनहोल जो है वो आगे जाने देगा। इसके अलावा जो लाइट यहाँ से गई है, मान लो यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, यहाँ कुछ और लाइसोसोम वगैरह है, ठीक है, तो ये जो लाइट गई है यहाँ से टच करके, तो ये क्या होगा, ये साइड से निकल, सॉरी ये साइड से निकलेगी नहीं, ये इसको आगे जाने ही नहीं देगा पिन होल अपर्चर। ये सेकंड वाला पिन होल अपर्चर जो है ये बाकी जो लाइट है एक्स्ट्रा उसको ब्लॉक आउट कर देगा, ठीक है, जिसकी वजह से हमें ये जो न्यूक्लियस की स्टडी करनी थी तो सिर्फ न्यूक्लियस की structure clear and sharp image मिल पाएगी। तो आगे देखते हैं, तो स्पेसिमेन से ये हमारे टकरा के लाइट गई है, वापस ये ऑब्जेक्टिव लेंस पे आती है एंड then dichroic mirror से होते हुए, यानी पास करने देगा ये मिरर इसको, तो यहाँ से होते हुए ये बैरियर फिल्टर पे आके गिरेगी और बैरियर फिल्टर से आने के बाद में ये फिल्टर हुई हुई जो लाइट है ये हमारे सेकंड पिनहोल अपर्चर के ऊपर जाएगी और जो हमारे सिर्फ ऑब्जेक्ट के ऊपर से जो लाइट आई है सिर्फ उसको आगे जाने दे रहा है और यहाँ जो डिटेक्टर के ऊपर हमें एक sharp and three D image मिल जाएगी। शार्प इमेज होगी, थ्री डी इमेज होगी और एक डिटेल्ड इमेज होगी, ठीक है, एक डिटेल्ड इमेज यहाँ पे हमें मिल जाएगी।
तो यहाँ पे क्या फंक्शन था पिनहोल अपर्चर का कि अगर हमें किसी फोकल, मान लो स्पेसिमेन की तीन फोकल प्लेन है, सिर्फ एक ही फोकल प्लेन के ऊपर में फोकस करना है, सिर्फ एक ऑब्जेक्ट, एक ही लाइक यहाँ पे हमने न्यूक्लियस का एग्जाम्पल लिया तो सिर्फ न्यूक्लियस की स्टडी करनी है तो ये सिर्फ न्यूक्लियस के ऊपर फोकस करेगी और किसी के ऊपर फोकस नहीं करेगी, जिसकी वजह से जो साइड वाला लाइट जाएगा उसको ब्लॉक आउट कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से इमेज ब्लर ना हो, ठीक है। तो ये था कॉन्फोकल microscopy के बारे में, जिसके अंदर अगर हम मेन पॉइंट हम देखें तो एक तो हम करते हैं इसमें लेज़र लाइट का यूज़, लेज़र लाइट यूज़ करते हैं। दूसरा इसके अंदर होता है पिनहोल अपर्चर, ठीक है, दो पिनहोल अपर्चर यहाँ लगे हुए होते हैं। लेज़र लाइट इसलिए यूज़ की जाती है कि ताकि ये सेल की डेप्थ तक जा सके, ओके। और पिनहोल अपर्चर इसलिए यूज़ किया जाता है ताकि हम जो ऑब्जेक्ट है उसकी एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर हमें देखनी है। जैसे हमने न्यूक्लियस का एग्जाम्पल लिया तो ये पिनहोल अपर्चर सिर्फ उसी लाइट को आगे जाने देगा, सिर्फ उसी लाइट पे फोकस करेगा, ठीक है, ताकि हमें एक शार्प और three D and detailed image मिल सके और हाई रिजोल्यूशन जिसका हमें मिल सके। ये इमेज का हमारा क्वालिटी हो गया जो कि कॉन्फोकल microscopy से हमें मिलता है। So I hope confocal microscopy के बारे में सब क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप के ऊपर। सो नेक्स्ट टाइप अपना है guys polarised microscopy. Polarised microscopy में क्या होता है कि एक तो होता है हमारे पास में पॉलराइजर, एक होता है एनालाइजर, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं पॉले पॉलराइज्ड microscopy के अंदर। और यहाँ अगर हमारा स्पेसिमेन कैसा होना चाहिए, बायरफ्रिजेंट होना चाहिए। ये तीन मेन पॉइंट हैं। हमारा जो स्पेसिमेन है वो बायरफ्रिजेंट होना चाहिए। स्पेसिम ये स्पेलिंग का थोड़ा मिस्टेक हो रहा है, स्पेसिमेन, ओके। पॉलराइजर, एनालाइजर और बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन, इस इनका क्या काम होता है और ये कैसे कैसे वर्क करते हैं ये आगे हम डिटेल में देखेंगे। सो, ये Telegram चैनल पे आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा और आप चाहो तो मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो, जो कि प्रोफाइल है kusum chaudhary के नाम से मिल जाएगा आपको, और Telegram चैनल का नाम है science workshop.
और ये वाला तो अभी हम कर ही रहे हैं। सो गाइज ये जो पॉलराइजर है वो क्या करेगा, जो कोई भी लाइट वेव होती है ना, कोई भी लाइट होती है तो वो क्या करती है, वो डिफरेंट डायरेक्शन में मूव करती है, डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट करती है इस तरह से, ठीक है। अब पॉलराइजर का काम है कि इस डिफरेंट डायरेक्शन में मूव करने वाली लाइट को सिर्फ एक प्लेन पे मूव होने दे या एक प्लेन पे वाइब्रेट होने दे, ठीक है। तो पॉलराइजर अगर हम यूज़ करेंगे, उससे जब लाइट गुजरेगी तो वो लाइट सिर्फ एक डायरेक्शन में मूव करेगी या फिर वाइब्रेट करेगी। अब आगे एनालाइजर का क्या काम होगा कि ये जो पॉलराइज्ड लाइट है, यानी पॉलराइजर से जो लाइट होके गुजरी उसको हम क्या बोलेंगे, पॉलराइज्ड लाइट बोलेंगे। अब ये जो पॉलराइज्ड लाइट है वो आगे जाएगी पूरी प्रोसेस में, तो उस लाइट को डिटेक्ट करने का काम किसका होगा, एनालाइजर का होगा। और ये जो पॉलराइजर और एनालाइजर है ये एक दूसरे के पैरेलल जो है वो अटे, मतलब सेट, इस तरह से इनका सेटअप हो कि ये दोनों जो है वो एक दूसरे के पैरेलल हो। ओके, सो जो पॉलराइज्ड microscopy है वो एक कंट्रास्ट एनहेंसिंग टेक्निक है जिसके अंदर हम इवेलुएट कर सकते हैं कंपोजिशन को और एक थ्री डी स्ट्रक्चर हमें मिल जाती है स्पेसिमेन की। सो, अभी हमने देखा कि जो पॉलराइज, ये है अनपॉलराइज्ड लाइट, अनपॉलराइज्ड लाइट है ये, ओके, जो कि क्या कर रही है, डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रही है। आप देख रहे हो इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, सा, सारे डायरेक्शन में क्या कर रही है, वाइब्रेट कर रही है। लेकिन जब ये पॉलराइजर से गुजरेगी तो एक पॉलराइज्ड लाइट है वो सिर्फ एक प्लेन में या फिर एक डायरेक्शन में क्या करेगी, वाइब्रेट करेगी। ये देखो सिर्फ एक डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रही है। सो, यहाँ पे ये है कि पॉलराइजर और एनालाइजर का इस तरह से सेटअप नहीं होना चाहिए कि वो एक दूसरे के प्रीपेंडिकुलर हो या फिर एक दूसरे को क्रॉस कर जाए। तो इसका जो सेटअप है वो ऐसा होना चाहिए कि ये ये दोनों जो है वो एक दूसरे के क्या हो, पैरेलल हो, वरना हमें जो रिजल्ट मिलेगा वो एक डार्कनेस की तरह मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो कि ये है अनपॉलराइज्ड लाइट जो कि पॉलराइजर से होके गुजरेगी। ये देखो पॉलराइजर का है वो इस तरह से, और यहाँ से ये जो लाइट आई ये लाइट वेव है जो कि पॉलराइज्ड है, ओके, पॉलराइज्ड है, सिर्फ एक डायरेक्शन वाली वाइब्रेशन को ये आगे जाने देगा। ये एनालाइजर या पॉलराइजर टू लगा हुआ है जो कि हॉरिजॉन्टली क्या होता है, सेटअप होता है इसका, और इसका क्या होगा, फर्स्ट वाले का वर्टिकल ये, अ, सेटअप होगा इसका।
जो पॉलराइज्ड माइक्रोस्कोप होता है वो कुछ इस तरह का दिखता है, आप देख सकते हो। इसमें क्या होगा, हमारे पास होता है बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन। अब इसको समझते हैं कि बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन क्या होता है। कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं गाइस, कुछ ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं, मान लो कोई क्रिस्टल ही मान लो फॉर एग्जांपल, ये कोई क्रिस्टल है, इसको अगर यहाँ से मेज़र करेंगे इसकी डेंसिटी को, ठीक है, तो यहाँ से इसकी डेंसिटी कुछ और होगी, यहाँ से अगर इसको मेज़र कर रहे हैं तो इसकी डेंसिटी कुछ और है, यहाँ से मेज़र कर रहे हैं तो इसकी डेंसिटी कुछ और है। ओके, इस टाइप की कुछ सब्सटेंसेज होते हैं जो कि अगर कोई लाइट यहाँ कोई आ रही है तो उसको क्या कर देंगे, आगे दो में स्प्लिट कर देंगे इस टाइप से, ठीक है। दो रेज में एक लाइट रे को दो रे में क्या कर देंगे, स्प्लिट कर देंगे। ऐसे सब्सटेंसेस को हम क्या बोलते हैं, बायरफ्रिजेंट या सब्सटेंसेस बोलते हैं, ठीक है। जो अनआइसोट्रॉपिक सब्सटेंसेस जितने भी होते हैं वो बायरफ्रिजेंट सब्सटेंसेस में आ जाते हैं। तो बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन या फिर बायरफ्रिजेंट सब्सटेंसेस को देखने के लिए हम इस पॉलराइज्ड microscopy का यूज़ करते हैं नॉर्मली। तो हमारे पास में ये है एक लाइट सोर्स जहाँ से क्या आ रही है, लाइट प्रोड्यूस हो रही है, और यहाँ हमारा ये क्या लगा हुआ है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये हमारे पास में है पॉलराइजर। अब ये लाइट सोर्स जो लाइट प्रोड्यूस करेगा वो तो अनपॉलराइज्ड लाइट है, ठीक है, यानी डिफरेंट डायरेक्शन में मूव कर रही है। लेकिन जब ये पॉलराइजर से होके गुजरेगी तो ये पॉलराइज्ड लाइट हो जाएगी, और उसके बाद में पॉलराइजर के बाद में ये जाती है हमारे बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन के ऊपर। अब स्पेसिमेन के ऊपर ये लाइट जब जाएगी तो ये इसको दो लाइट्स में क्या कर देगा, दो रे में स्प्लिट कर देगा इस तरह से। उसमें से एक रे को हम बोल रहे हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, और जो दूसरी रे है उसको हम बोल रहे हैं ऑर्डिनरी रे। अब जो दूसरा आ, आगे ये एनालाइजर लगा हुआ है, इसका काम क्या है, ये दो रे जो गई है इनको कंबाइन कर देगा ये एनालाइजर, ठीक है, इसको कंबाइन कर देगा, यहाँ से एक रे निकलेगी और आगे जो है वो लाइट रे ये जाएगी इंटरफेरेंस के बाद में। इंटरफेरेंस हमने पहले भी समझा है, अभी वापस भी समझ लेंगे कि इंटरफेरेंस दो टाइप का होता है, एक तो कंस्ट्रक्टिव, एक दूसरा होता है डिस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है और दूसरा होता है डिस्ट्रक्टिव ठीक है, कंस्ट्रक्टिव में हमने देखा था कि जब दो वेव्स एक ही सोर्स से निकली हुई हो और वो एक ही डायरेक्शन में मूव कर रही हो तो वो आगे जाके जुड़ जाएगी और उनका जो एम्पलीट्यूड है वो हाई हो जाएगा। और डिस्ट्रक्टिव में क्या होगा, जो डिफरेंट डायरेक्शन से निकल रही हो, मान लो ये यहाँ से निकल रही है और दूसरी यहाँ से निकल रही है, तो आगे जाके ये जीरो हो जाएगा इसका एम्पलीट्यूड और इस तरह से प्लेन लाइन मिल जाएगी हमें। तो यहाँ पे इंटरफेरेंस के बाद में जो है वो रिकम्बाइन हो जाएगी ये लाइट रे जो है, और इमेज प्लेन पे आगे हमें क्या हो जाएगा, आई पीस लेंस पे एक बढ़िया थ्री डी इमेज मिल जाएगी देखने को, और जो कि काफ़ी शार्प मिलती है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है कि ये सिर्फ बायरफ्रिजेंट जो सब्सटेंस होते हैं उन्हीं को देखने में सबसे ज़्यादा यूज़ में ली जाती है ये पॉलराइज्ड microscopy की जो टेक्निक है ये वाली। I hope जो मेन पॉइंट थे वो आपको समझ में आ गए होंगे कि बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन होगा हमारा, पॉलराइजर लगा हुआ होगा जो कि डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट होने वाली लाइट को सिर्फ एक डायरेक्शन में आगे वाइब्रेशन वाली लाइट को आगे जाने देगा। Then बायरफ्रिजेंट उसको दो में स्प्लिट कर देगा और जो एनालाइजर होता है वो ये दो रेज हैं उनको क्या कर देगा, कंबाइन कर देगा। और जब दो रे यहाँ पे कंबाइन कर रही हैं तो क्या बोल रहे हैं, उसको इंटरफेरेंस बोल रहे हैं। यानी यहाँ ये सुपर इम्पोज होगी और फाइनली एक और रे आ जाएगी, जो कि अगर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हुआ तो इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा हो जाएगा, अगर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हुआ तो एक हमें प्लेन वे जो लाइन वाली डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अंदर एक वेव मिलती है। तो पॉलेराइज्ड microscopy में यही था। I hope समझ में आ गया होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बायरफ्रिजेंट सब्सटेंसेस हैं, मान लो ये कोई नॉन पॉलराइज्ड लाइट है, ये क्या हो जाएगी, यहाँ से जब ये गुजरेगी तो एक ऑर्डिनरी रे में स्प्लिट हो रही है, दूसरी रे है उसको हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे बोल रहे हैं। यानी ये एक रे को दो लाइट बीम में क्या कर देगा, स्प्लिट कर देगा। सो Light microscopy का ये लास्ट टाइप जो हमने पढ़ा था वो है इंटरफेरेंस microscopy. ठीक है, इंटरफेरेंस का अभी तक सबको समझ में आ गया होगा कि इंटरफेरेंस होता क्या है। इसमें भी, इस टाइप की microscopy में भी क्या होगा, इंटरफेरेंस ऑक्योर होगा। सो, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं, science workshop के नाम से Telegram चैनल मिल जाएगा, और आप चाहे तो Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं, ये आईडी मिल जाएगा। सो, इसका लिंक भी जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा।
सो इंटरफेरेंस जो microscopy होती है गाइज, उसको हम क्वांटिटेटिव इंटरफेरेंस microscopy भी बोल देते हैं। और इस टेक्निक के द्वारा ये जो टेक्निक होती है वो फेज कंट्रास्ट microscopy के प्रिंसिपल पे ही काम करती है एक तरह से, यानी उसी टेक्निक से फेज कंट्रास्ट microscopy वाली टेक्निक, टेक्निक से इसको क्या किया गया है, डिराइव किया गया है, ताकि हम एक इजी एंड क्लेरिफाई इमेज मिल सके हमें ऑर्गेनिज्म की, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की। सो, यहाँ पे क्या होगा कि हम एक प्रिज्म का यूज़ करते हैं। मान लो कोई लाइट आ रही है और जब ये प्रिज्म से होके जाएगी तो ये प्रिज्म क्या करेगा, इसको दो बीम में, दो लाइट बीम में क्या कर देगा, स्प्लिट कर देगा। यहाँ पे एक रे को हम बोलेंगे स्पेसिमेन रे और दूसरी रे को बोलेंगे हम रेफरेंस रे, ठीक है। स्पेसिमेन रे या फिर ऑब्जेक्टिव रे बोल सकते हैं, क्योंकि ये जो एक लाइट है और ये दो में स्प्लिट हुई, ये स्पेसिमेन रे है, ये रेफरेंस रे है, तो ये स्पेसिमेन रे स्पेसिमेन से होके गुजरेगी और ये जो रेफरेंस रे है ये इसके साइड से जाएगी, यानी जो साइड, स्पेसिमेन के साइड वाला जो एरिया है वहाँ से होके गुजरेगी। इसका मतलब ये हुआ कि स्पेसिमेन को वो टच करके नहीं जाएगी। तो इस तरह से आगे इसके अंदर क्या होगा, इन दोनों रे में इंटरफेरेंस ऑक्योर हो जाएगा। एक जो लाइट रे है वो तो रिटार्डेड हो जाएगी और जो दूसरी लाइट रे है वो एडवांस हो जाएगी। और ये जो इंटरफेरेंस ऑक्योर हुआ है यही कारण बनता है कि आगे हमें एक क्लियर इमेज मिल पाती है। So these beams allow a specimen to be seen, यानी ये जो दो बीम्स हैं ये अलाउ करती है ताकि हमें स्पेसिमेन देखने को मिले, यानी स्पेसिमेन की इमेज हमें देखने को मिले, क्योंकि जो डिफरेंस पैदा हुआ है फील्ड पे दो बीम्स में, उसकी वजह से हमें क्या मिलती है, एक डिटेल्ड इमेज देखने को मिलती है। इसको आगे हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हम क्या देख रहे हैं इंटरफेरेंस microscopy में, हम यूज कर रहे हैं यहाँ पे प्रिज्म का, और जब एक लाइट बीम आती है, एक लाइट रे आती है, ये इस प्रिज्म से होके जब गुजरती है तो ये प्रिज्म इसको दो लाइट बीम में क्या कर देगा, स्प्लिट कर देगा, जिसमें से हम एक रे को बोल रहे हैं स्पेसिमेन रे और दूसरी को बोल रहे हैं रेफरेंस रे। स्पेसिमेन रे स्पेसिमेन को क्रॉस करके जाएगी, रेफरेंस रे स्पेसिमेन को टच करके नहीं जाएगी। अब आगे जाके इसमें क्या होगा, इनमें इंटरफेरेंस ऑक्योर होगा।
इंटरफेरेंस किस तरह से ओक्योर होगा कि इसमें से एक लाइट तो रिटार्डेड हो जाएगी, यानी कि डल हो जाएगी, और जो दूसरी रे है वो एडवांस हो जाएगी। एडवांस हो जाएगी मतलब ब्राइट ज़्यादा हो जाएगी वो। ओके, तो ये रिटार्डेड और एडवांस हुआ यहाँ पे, यानी इंटरफेरेंस ओक्योर जब हुआ उसी की वजह से आगे हमें इमेज प्लेन पे एक sharp and three D image मिल जाती है। ठीक है, तो ये था इंटरफेरेंस microscopy के बारे में। इंटरफेरेंस कैसे ओक्योर होता है आप देख, यहाँ से देख ही सकते हैं कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। ये हम पहले भी कर चुके हैं और I hope अभी तक दिमाग में छप ही गया होगा कि कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता क्या है। सो, जो डिफरेंशियल इंटरफेरेंस कंट्रास्ट microscopy है वो एक टाइप है इंटरफेरेंस microscopy का ही। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, नोमार्स्की इंटरफेरेंस microscopy भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो प्रिज्म यूज करते हैं ना उसको हम क्या बोलते हैं, नोमार्स्की प्रिज्म बोलेंगे। हम यहाँ देखेंगे कि हम किसका यूज करते हैं, नोमार्स्की प्रिज्म का यूज करते हैं। ये वाला जो प्रिज्म है वो है नोमार्स्की प्रिज्म या फिर वॉलस्टोन बोल सकते हैं इसको। तो इसका पूरा मैकेनिज्म क्या होता है, यहाँ पे दो नोमार्स्की प्रिज्म लगे होते हैं, फर्स्ट वाला तो ये रहा और सेकंड वाला ये रहा। क्या प्रोसेस होगा इसका कि लाइट है हमारे पास, लाइट सोर्स है जिससे कि लाइट प्रोड्यूस होती है, और जो लाइट प्रोड्यूस होगी वो तो अनपोलराइज्ड लाइट होती है। अब इसको पोलराइज करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, यहाँ पे पोलराइजर का यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ से ये जो लाइट आएगी ये पोलराइज्ड लाइट होगी जो कि हमारे प्रिज्म के ऊपर पड़ती है, नोमार्स्की प्रिज्म के ऊपर। और जब ये पोलराइज्ड लाइट नोमार्स्की प्रिज्म के ऊपर पड़ रही है तो ये इसको दो रे में क्या कर देगा, स्प्लिट कर देगा। यहाँ पे देखो ये एक रे है, इसको हम क्या बोलते हैं, ऑर्डिनरी रे, सॉरी स्पेसिमेन रे, और दूसरी को बोलते हैं रेफरेंस रे। ये दोनों कंडेंसर से होते हुए जाएगी और कंडेंसर इसको किस पे फोकस करेगा, स्पेसिमेन के ऊपर फोकस करेगा। अब स्पेसिमेन से होते हुए ये लाइट जाएगी ऑब्जेक्टिव लेंस पे और ऑब्जेक्टिव से ये वापस सेकंड नोमार्स्की प्रिज्म के ऊपर जाएगी, जो कि इस रे को क्या कर देगा, ये दो रे जो थी, एक ये वाली और एक ये वाली, इनको कंबाइन करने का काम करेगा। फर्स्ट वाला तो क्या कर रहा है, इसको स्प्लिट करने का काम कर रहा है, और सेकंड नोमार्स्की प्रिज्म इसलिए लगाते हैं ताकि यहाँ पे ये दोनों रे क्या हो, कंबाइन हो जाए, रिकम्बाइन होके ये एनालाइजर से होते हुए आई पीस लेंस तक आती है और यहाँ पे हमें इमेज मिल जाती है।
सो इंटरफेरेंस यहाँ ऑक्योर हो रहा है गाइज, ठीक है, क्योंकि इंटरफेरेंस को हम बोल ही क्या रहे हैं, जब दो रे आ रही हैं, अब वो दो रे कंबाइन हो रही हैं तो आगे जो फाइनल रे मिल रही है उसी को तो हम इंटरफेरेंस बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये दो रे आ रही है, यहाँ पे ये कंबाइन होगी, कंबाइन होगी ये एनालाइजर पे जाएगी और एनालाइजर से होते हुए यहाँ पे लाइट आई पीस पे क्या हो जाएगी, डिटेक्ट कर ली जाएगी, यहाँ हमें इमेज मिल जाती है, ठीक है। सो मेन चीज़ क्या है यहाँ पे कि एक तो है पॉलराइजर, यहाँ हमारा पॉलराइजर है, दूसरा यहाँ पे नोमार्स्की प्रिज्म लगा हुआ है फर्स्ट वाला, ये सेकंड नोमार्स्की प्रिज्म है जो कि रिकम्बाइन कर देगा, ये वाला स्प्लिट कर रहा है, और एक एनालाइजर लगा हुआ है जो कि इस लाइट रे को आगे जा, आगे यहाँ से गुजरती है एनालाइजर, ताकि ये डिटेक्ट हो सके ये वाली लाइट और यहाँ पे एक अच्छी इमेज मिल सके। सो, यहाँ पे अपना सारे के सारे टाइप्स जो है Light microscopy के वो कंप्लीट होते हैं। हमने लगभग छः टाइप पढ़े हैं। फर्स्ट हमने पढ़ा ब्राइट फील्ड, सेकंड हमने पढ़ा डार्क फील्ड, थर्ड हमने पढ़ा फेज कंट्रास्ट, ठीक है, देन हमने फ्लोरोसेंस पढ़ा। नेक्स्ट क्या था, नेक्स्ट हमारा था कॉन्फोकल microscopy एंड देन हमारा क्या था polarised microscopy and interference microscopy, ठीक है। तो ये एक दो तीन चार पाँच छः और शायद सात टाइप हुए। तो ये सेवन टाइप के बारे में हम Light microscopy के बारे में पढ़ चुके हैं और एमएससी के अंदर जो है वो फाइनल ईयर के अंदर यही सात टाइप दिए गए हैं। इससे बाहर Light microscopy का कोई टाइप नहीं है। और जो इलेक्ट्रॉन microscopy बचता है, इलेक्ट्रॉन में भी एक तो होता है सैम और टैम, ठीक है, यानी स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन और ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन microscopy और एटॉम फोर्स microscopy, ठीक है, जो कि स्कैनिंग प्रोब microscopy का टाइप है। ये तीन टाइप बच जाते हैं microscopy वाले चैप्टर में, तो वो हम आगे आने वाले वीडियोस में कवर कर लेंगे। सो आई होप ये वीडियो जो है वो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर देना। और पीडीएफ के लिए आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं Science Workshop के नाम से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, और आप चाहो तो Twitter पे फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज, टेक केयर।